मित्रों नमस्कार, मैं Bajrang Bali Upadhyay advocate civil court Gorakhpur आप सभी का अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूं। मित्रों, वैवाहिक विवाद के एक मामले में माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट ने पति के पक्ष में divorce की डिक्री देते हुए पत्नी के द्वारा लगाए गए दहेज उत्पीड़न और एडल्ट्री के आरोपों को खारिज कर दिया और इस महत्वपूर्ण मामले में माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट ने निर्णय देते हुए कहा है कि तेरह साल से पति पत्नी एक दूसरे से अलग रहे और पूरे वैवाहिक जीवन में किसी बच्चे का जन्म नहीं हुआ। इसके लिए कारण जो भी हो, परंतु यह एक इरिट्रिएबल मैरिज का मामला बनता है और इसमें अब इतने वर्षों के बाद किसी भी प्रकार के सुधार की गुंजाइश नहीं बची है। मित्रों, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और यदि फेसबुक या अन्य किसी वीडियो ऐप पर आप देख रहे हैं तो फॉलो करना ना भूलें। वैवाहिक विवाद के इस मामले के मेरिट पर माननीय न्यायालय ने विचार किया और इस मामले में यह देखा गया कि पत्नी ने पति पर जो 20 लाख रुपए दहेज मांगने के आरोप लगाए थे, उसके लिए उसके पास कोई भी सबूत नहीं था। यहाँ तक कि उसने इस दहेज उत्पीड़न के आरोप में कभी भी किसी भी प्रकार की शिकायत पुलिस से या किसी अन्य प्राधिकारी से, जैसे कि महिला आयोग आदि में नहीं की थी। यदि इसके आरोपों में सच्चाई होती तो अवश्य ही इसने कहीं ना कहीं कोई शिकायत दर्ज करवाई होती। इसी प्रकार पूरे वैवाहिक जीवन काल में उसने कितने दिन पति के साथ गुजारे थे और वो किन किन तारीखों में अपने पति के साथ रही थी, उसे ये सब भी याद नहीं था। इस प्रकार इन सब साक्ष्यों से ये साबित हो रहा था कि अब उनके बीच की दूरियां बढ़ चुकी थी, उन्हें एक दूसरे में कोई दिलचस्पी नहीं रह गई थी। इसलिए इलाहाबाद हाईकोर्ट की जस्टिस विवेक कुमार बिरला और जस्टिस डोनादी रमेश की खंडपीठ ने कहा कि क्रूरता केवल शारीरिक प्रकृति की ही नहीं होती है, बल्कि मानसिक क्रूरता के मामले में भी जीवन साथी के लिए वैवाहिक रिश्ते को जारी रखना असंभव हो सकता है। पत्नी द्वारा स्वीकार करने पर कि वे लगातार साथ नहीं रहे हैं, अदालत ने कहा कि हम पाते हैं कि इशू नंबर दो के अलावा निचली अदालत ने माना है कि यह अपूरणीय क्षति का मामला है, भले ही अधिनियम की धारा थर्टीन वन वन ए और वन बी की परिभाषा के अनुसार परित्याग साबित नहीं हुआ। माना गया कि दोनों को अलग-अलग रहते हुए कम से कम तेरह साल बीत चुके हैं, जो अपने आप में अधिनियम की धारा थर्टीन वन वन ए के तहत क्रूरता है। इस मामले का तथ्य यह था कि दोनों का विवाह 2002 में हिंदू रीति रिवाज के अनुसार हुआ था और पत्नी शादी के बाद कुछ समय तक अपने पैतृक घर पर रही थी। बाद में वह कुछ समय के लिए अपने पति के साथ रहने के लिए चली गई। उसके बाद फिर अपने पैतृक घर वापस चली गई और फिर अपने पति से अलग शहर में नौकरी करने लगी। शुरुआत में पत्नी अपने पति के साथ मुंबई में रही थी, लेकिन आखिर में वह छोड़कर चली गई।
अपने तलाक की याचिका में पति ने दावा किया था कि उसके साथ मानसिक और शारीरिक क्रूरता की गई है। उसने दावा किया कि उसकी पत्नी ने उसे छोड़ दिया और उसकी शादी पूरी तरह से टूट गई। हालांकि पत्नी ने लिखित बयान में मारपीट, प्रताड़ना और दहेज की मांग का आरोप लगाया था और यही नहीं, पत्नी ने आगे एडल्ट्री का भी आरोप लगाया था अपने पति के ऊपर। तलाक की कार्रवाई के दौरान जब सुलह समझौते की कोशिश की गई तो पत्नी अगली तारीख पर सुलह वार्ता के लिए उपस्थित ही नहीं हुई। इसलिए यह माना गया कि उसे सुलह में कोई दिलचस्पी नहीं थी और निचली अदालत ने साक्ष्य दर्ज करने की प्रक्रिया को आगे बढ़ा दिया था। निचली अदालत ने माना कि अधिनियम की धारा थर्टीन वन वन ए क्रुएल्टी और वन बी डिजर्शन की परिभाषा के अनुसार परित्याग साबित नहीं होने पर भी विवाह अपरिवर्तनीय रूप से टूट गया था। कोर्ट ने यह भी माना कि पत्नी पति के खिलाफ विवाहेतर संबंध के आरोप साबित करने में असमर्थ है। अदालत ने यह भी कहा कि पत्नी द्वारा लगाए गए शारीरिक उत्पीड़न के आरोप झूठे हैं, कभी कोई एफआईआर दर्ज नहीं की गई है और उसकी जो आंख की समस्या है वो शादी से पहले से ही बनी हुई थी। इस मामले में पत्नी की आंख में चोट लगा हुआ था, ऐसा उसका कहना था। तदनुसार निचली अदालत ने माना कि पति के साथ मानसिक क्रूरता की गई है। माननीय हाईकोर्ट ने फैसले में कहा कि तेरह साल से अधिक समय तक अलग रहना अधिनियम की धारा थर्टीन वन वन ए के तहत क्रूरता है। न्यायालय ने राकेश रमन बनाम श्रीमती कविता के निर्णय पर भरोसा किया। इसके अतिरिक्त समर घोष बनाम जया घोष का भी उल्लेख करते हुए माननीय न्यायालय ने कहा कि इस मामले में सुप्रीम कोर्ट की तीन न्यायाधीशों की पीठ ने पीठ ने फैसला करते हुए कहा था कि जहां लगातार अलगाव की लंबी अवधि रही है, वहां यह निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि वैवाहिक बंधन सुधार से परे हैं। कानूनी बंधन द्वारा समर्थित होने के बावजूद विवाह कल्पना बन जाता है। उस बंधन को तोड़ने से इनकार करके ऐसे मामलों में कानून विवाह की पवित्रता की सेवा नहीं करता है। इसके विपरीत यह पक्षकारों की भावनाओं और संवेदनाओं की के प्रति बहुत कम सम्मान दर्शाता है। ऐसी स्थितियों में यह मानसिक क्रूरता को जन्म दे सकता है। इसके अलावा राजीव कुमार रॉय बनाम सुष्मिता साहा के मामले पर भरोसा जताया गया, जिसमें माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि दोनों के अलग-अलग रहने का जो भी औचित्य हो, जो भी वजह हो, इतना समय बीत जाने के बाद कोई भी वैवाहिक प्रेम या स्नेह जो दोनों पक्षकारों के बीच रहा हो, सूख जाता है और खत्म हो जाता है।
यह विवाह के अपूरणीय विघटन का उत्कृष्ट मामला है। समर घोष के मामले में सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर भरोसा करते हुए माननीय कोर्ट ने माना कि निचली अदालत के समक्ष अनुचित उत्पीड़न और मानसिक क्रूरता स्थापित की गई, इसलिए तलाक सही था। मित्रों, इस केस का टाइटल है चारू चुग उर्फ चारू अरोड़ा बनाम मधुकर चुग। अन्य विवरण इस मामले के आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि जब भी ससुराल में पत्नी के साथ कोई उत्पीड़न होता है तो उसे पुलिस में, महिला आयोग में या न्यायालय में या कहीं ना कहीं अवश्य ही उसकी अपनी शिकायत जल्द से जल्द दर्ज करवा देना चाहिए, नहीं तो बाद में क्या होता है कि दहेज उत्पीड़न का आरोप झूठा मान लिया जाता है और तमाम प्रकार के संदेह उत्पन्न होने लगते हैं। अपने कानूनी अधिकारों के प्रति इसलिए आप सदैव सतर्क रहें, जागरूक रहें और अनुचित देरी से बचें। शीघ्र कानूनी सलाह लेकर विधिक प्रक्रिया को अपनाएं और न्याय पाएं। अन्याय को बर्दाश्त करना इसे बढ़ावा देता है। तो मित्रों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अनुमति दें। नमस्कार।